Neighbourhood word का हिंदी मीनिंग क्या होता है, आइए आज की इस वीडियो में जान लेते हैं। Neighbourhood वर्ड का हिंदी मीनिंग होता है पड़ोस, पड़ोसी, आसपास या फिर प्रतिवेश। आइए इसे एक एग्जाम्पल से समझते हैं। They bought a house in a beautiful neighbourhood. इसका हिंदी मतलब क्या हुआ कि उन्होंने एक खूबसूरत पड़ोस में एक घर खरीदा। तो आई होप Neighborhood वर्ड का हिंदी मीनिंग आप लोग जान गए होंगे। Neighborhood वर्ड का हिंदी अर्थ होता है पड़ोस, अड़ोसी, पड़ोसी या फिर आस पड़ोस में आपके जो भी चीज़ें हैं उसे Neighborhood कहते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा और ऐसे ही और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।